हो ही जाती थी काफ़ी ईद इकट्ठी, क्योंकि पांच मामू हैं, तो पांच मामूओं से लहदा ईद लेनी और मामियों से लहदा और चाचू वगैरह था, काफ़ी ईद इकट्ठी हो जाती थी।
जी, नए कपड़े भी लेते थे, मेहंदी भी लगाते थे, चूड़ियाँ भी। और फर्स्ट डे तो हम घर पे रहते थे और दूसरे दिन ईद के मतलब मामू घर चले गए, मासू घर चले गए और उधर इंजॉय करते।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देखें information with shakir और आज ईद का तीसरा रोज़ है। तमाम अहले इस्लाम को, तमाम मुसलमानों को, तमाम पाकिस्तानियों को ईद मुबारक। और आज हम ईद कहाँ मना रहे हैं आप देख रहे हैं, बिल्कुल सना और दाऊद के साथ। इनकी ये शादी के बाद पहली ईद गुज़र रही है। बहुत से लोग इनके पास आ रहे हैं और आकर जो है वो इन्हें इनसे ईद के दिन की मुनासबत से जो है वो यहाँ पर दिन भी गुजारते हैं, मुबारकबाद भी देते हैं और इनकी जानिब से भी तमाम लोगों को जो है वो ईद की मुबारकबाद दी जा रही है। तो sana dawood से बात करते हैं पहले दाऊद से। दाऊद, आप क्या कहते हो, आज ईद का तीसरा रोज़ है और लोग जो हैं वो आपको मिलने के लिए आ रहे हैं, खुशियों का एक दिन है, इसके हवाले से आप क्या पैगाम दोगे?
जी, पहले तो मेरी तरफ से सब बहन भाइयों को, जितने भी हमारे मुस्लिम बहन भाई हैं उन सबको ईद मुबारक, और मेरी तरफ से भी और सना की तरफ से भी। और जैसे कि आपको पता है बहुत खुशी का दिन है और हम भी बहुत खुश हैं, और इस वजह से भी हम खुश हैं कि हमें काफ़ी लोग मिलने आते हैं, इतना प्यार कर रहे हैं, हमें इतनी सपोर्ट करते हैं, उन सब का शुक्रिया और ईद मुबारक।
सना, आप क्या पैगाम दोगी?
जी, मेरी तरफ से भी सब मुसलमान हमारे बहन भाइयों को, बुज़ुर्गों को ईद मुबारक और ईद की ढेरों खुशियाँ आपको मुबारक हों।
अच्छा सना, ईद आपकी आपकी भी ईद होती है और हमारी भी ईद होती है, यानी मुस्लिम कम्युनिटी की भी है, क्रिश्चियन कम्युनिटी भी की भी है, और ईद का दिन बड़ा खुशी का दिन होता है, ईद जौन सी भी हो, और सब जो है वो बड़ा एहतमाम करते हैं। तो जब आप ईद का दिन होता है तो ईद के दिन का कैसे आगाज़ करते हो और किस तरह जो है वो ईद का दिन सेलिब्रेट करते हो?
जी, अ, सबसे पहले तो हम मतलब चर्च जाते हैं, नमाज दुआ करते हैं और दुआ के बाद फिर वैसे गेस्ट वगैरह आते हैं, उनको मिलते हैं और कहीं बाहर भी जाना हो तो ऐसे बाहर जाते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है और ईद का दिन बड़ा खुशी का दिन होता है।
आप कैसे मनाते हो भाई दाऊद?
जी, हम भी ऐसे ही मनाते हैं, क्योंकि दो ईदें होती हैं, आपको पता है हमारी भी, और जो आपकी भी होती हैं दो ईदें, वो भी हमारी हैं, क्योंकि हम फ़र्क नहीं रखते आप में और हम में, क्योंकि सब बहन भाई हमें बहुत प्यार करते हैं और हम भी ऐसे ही अपनी ईद मनाते हैं।
अच्छा सना, आप बताओ कि ईद के बाद, शादी के बाद आपकी पहली ईद जो यहाँ पर गुजरी वो कैसे गुजरी, क्या किया, कितनी ईदी इकट्ठी हुई?
जी आ, मतलब इस बार ईद तो हमारी क्योंकि दाऊद के मामू बड़े की ना डेथ हो गई थी तो इस वजह से हम ईद नहीं मना सके। वैसे हमें खुशी एक मतलब ईद की भी खुशी थी पर एक मतलब गम भी था कि हमारे मामू हमें छोड़ के चले गए हैं।
बिल्कुल गम था और हम भी आपके इस गम में बराबर के शरीक हैं। अच्छा दाऊद, आप बताओ कि जो बचपन की ईद होती थी वो ज़्यादा मज़े की होती है या जो जवानी की ईद होती है?
जी, बचपन की ईद भी मज़े की है और जवानी की भी मज़े की है। वो अपनी जगह है और ये अपनी जगह पे है। यही हो ही जाती थी काफ़ी ईद इकट्ठी, क्योंकि पांच मामू हैं तो पांच मामूओं से लहदा ईद लेनी और मामियों से लहदा और चाचू वगैरह था काफ़ी।
अच्छा सना, आप बताओ कि आप कितनी ईदी इकट्ठी करती थी, ईद पर क्या किस तरह ईद को सेलिब्रेट करती थी? चूड़ियाँ लेना, नए कपड़े, मेहंदी लगाना, क्या क्या मसरूफियत होती थी?
जी नए कपड़े भी लेते थे, मेहंदी भी लगाते थे, चूड़ियाँ भी। और फर्स्ट डे तो हम घर पे रहते थे और दूसरे दिन ईद के मतलब मामू घर चले गए, मासू घर चले गए और उधर इंजॉय करते थे।
अच्छा, आखिर में आप लोगों को क्या पैगाम देंगे? आज ये ईद का दिन जो है वो खुशी का दिन होता है, मिल बैठ कर जो है वो खुशियाँ और एक दूसरे के साथ मिलना, तो आखिर में क्या पैगाम लोगों को क्या पैगाम दोगे?
जी, उनको मैं एक दफ़ा दोबारा से ईद मुबारक कहती हूँ और खुश रहें और एक दूसरे को मिलें और खुश रहें।
जो प्रेमी हैं, मोहब्बत करने वाले, उनको क्या पैगाम होगा?
उनको भी यही कि आप मतलब खुश रहें, ईद मनाएं और
नहीं, उन्हें ये नहीं कहेंगे कि आपका जो जो साथी, जीवन साथी है, लड़की है, तो उसके लिए क्या क्या गिफ्ट उसको दें ईद के त्यौहार पर, को मशवरा देना ज़रा।
वो तो ज़्यादा <laughs> ज़्यादा वही जानते होंगे कि मतलब क्या देना चाहिए, मतलब मुझे नहीं इतना पता।
अच्छा, ये तो शर्मा रही हैं आप। दाऊद, क्या पैगाम दोगे जो मोहब्बत करते हैं तो वो कैसे इसको सेलिब्रेट किया करें और क्या तोहफ़े तहाइफ़ दिया करें?
जी, ये तो हर एक इंसान की अपनी अपनी चॉइस होती है, उसका अपना अपना ज़हन होता है। कई क्या <laughs> देना चाहते हैं, किसी को कुछ चीज़ पसंद होती है। और वैसे तो आज इस दफ़ा सब बहन भाइयों को पता है कि कोरोना की वजह से जो ईद थी वो घर पे ही मनाई गई है। और हम ये चाहते हैं कि हम भी दुआ करें और आप भी दुआ करें ताकि अगले साल जब ईद आए तो ये कोरोना वायरस जो है ये ख़त्म हो जाए और सब बहन भाई अच्छे तरीके से ईद को एंजॉय कर सकें और जो बच्चे हैं वो पार्क्स वगैरह में जा सकें और अच्छे से ईद एंजॉय करें।
जी बिल्कुल, हमारी भी यही दुआ है कि अगली ईद हमारी जो है वो इस तरह हो कि कोरोना वायरस ना हो और तमाम लोग जो हैं वो पार्क में भी जा सकें, खेलें कूदें, एंजॉय करें।
और आज का दिन हमने सना और दाऊद के साथ गुजारा। यकीन करें कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि मैं अपने घर के अंदर मौजूद हूँ। जिस तरह इन्होंने मेरी खातिर तवाज़ा की, जिस तरह मैं यहाँ पर आया और मुझे मेरा welcome किया, तो मुझे ऐसे लगा कि मैं अपने घर में मौजूद हूँ। और इनके साथ जो दिन गुजारे, पहले भी जब आए तो इसी तरह इनकी मोहब्बत जो है वो कम नहीं हुई। अभी भी जो शख्स आ रहा है उनका बड़ा वालियाना इस्तकबाल करते हैं, उनकी खिदमत करते हैं। और यकीन माने ये जो जोड़ा है, ये मोहब्बत का जोड़ा, ये अमन का पैगाम देता है, ये मोहब्बत का पैगाम देता है। और इनके मोहब्बत के पैगाम जो है वो पूरी दुनिया तक पहुंचा है और पूरी दुनिया जो है वो इनकी मोहब्बत को सलाम पेश करती है। अगली वीडियो में हम आपके साथ मज़ीद टॉपिक लेकर आएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।